Dear students, bpsc की तैयारी में जो पीटी का एग्जाम 30 सितंबर को आयोजित होगा, उसकी तैयारी कैसे करें? क्या कोई ऐसा शॉर्टकट है, ऐसा तरीका है जिसमें कुछ ऐसे सिलेक्टेड टॉपिक्स हम कर लें जिससे क्वेश्चंस आते ही आते हैं? ऐसे इतने टॉपिक्स हम कर लें जिससे क्वेश्चंस आते ही आते हैं। 150 क्वेश्चंस होगा, 100, 100 प्लस के आसपास आप स्कोर कर लेते हैं, हर हाल में हर कैटेगरी में आपका रिजल्ट होगा। तो क्या ऐसे कुछ सर्टेन टॉपिक्स हैं या चैप्टर्स हैं जिसे हम कर लें तो हमारा प्रीलिम्स निकल जाए, कट ऑफ हम पार कर जाएं? क्योंकि 150 क्वेश्चंस होंगे, आपको 100 प्लस करना है, आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसलिए हमने bpsc के syllabus को, प्रीलिम्स का syllabus बहुत खोल कर दिया हुआ नहीं होता है। भारतीय संविधान और राज व्यवस्था, इंडियन पॉलिटी में बस यही syllabus है। आप समझिए कि ये खोल कर कैसे पढ़ना है। तो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को, पिछले सालों के क्वेश्चंस को देख के और उसका analysis करके हमने इस बार एक नया कोर्स तैयार किया है, एक नया टाइप, एक नया टाइप जिसमें इतना पढ़ना, इतना कुछ पढ़ना, उसके बाद भी कंफ्यूजन, उससे बचने का तरीका है। कैसे? पूरे syllabus को हमने 300 topics में तोड़ दिया है। 300 topics में। फिर से सुन लीजिए, पूरे syllabus को, जो प्रीलिम्स का syllabus है जो 30 सितंबर को आयोजित होगा एग्जामिनेशन, उसमें पिछले सालों के क्वेश्चंस के बेसिस पर पूरे syllabus को हमने 300 topics में बांट दिया है। अब यह नहीं कि सब कुछ पढ़ना है, इतना कुछ पढ़ना है, आप पहले इन 300 topics को कंप्लीट कर लीजिए। मेरी आशा उम्मीद है कि आपका कट ऑफ नहीं रुकेगा, कट ऑफ आप पार करेंगे, अच्छा स्कोर करेंगे, क्योंकि ये 300 topics. और इसीलिए हमने 25 तारीख से जो हमारा नया बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसमें 2000 फी है, 4 महीने का कोर्स है, ये उसका काउंसलिंग नंबर है। ये जो कोर्स इस बार हम चलाएंगे, हमने बिल्कुल बहुत माथापच्ची किया और ये जानना चाहा कि स्टूडेंट्स को फटीग से, थकावट से, परेशानी से, कंफ्यूजन से और अबूझ पहेली जो bpsc बन चुका है, इससे कैसे निकाला जाए और कैसे श्योर किया जाए कि हम इतना पढ़ लें, इतना कर लें और बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा कर नहीं। वैसे लोग भी जिनके पास 2 ही 3-4 घंटे हैं, तो हमने रफली 3 घंटे वालों के लिए भी ये कोर्स को फॉर्मेटेड किया है। पूरे syllabus को, वैसे तो syllabus काफ़ी बड़ा है, आपको सब कुछ पढ़ना है, जीके जीएस, साइंस है, बिहार है, करंट अफेयर्स है, जीके है, बहुत कुछ है। तो इस सारे चैप्टर्स को, पूरे syllabus को हमने 300 topics में इस बार बांट दिया है। लाइक हिस्ट्री में 70 topics, इंडियन और वर्ल्ड ज्योग्राफी मिलाकर 65 topics, बिहार स्पेशल 30 topics, साइंस 60 topics, 60 topics, ऐसा ही सब कुछ हमने 300 topics में पूरे syllabus को बांट दिया है। पॉइंट टू बी नोटेड, एकदम आसान हो जाएगा वैसे लोगों के लिए भी जिनके पास टाइम कम है। ध्यान दीजिएगा, जो गृहिणियां हैं या हमारे वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, कई बार कहते हैं कि 7-8 topics, या ये भी पढ़ना है, वो भी पढ़ना है, इसे भी पढ़ना है, उसे भी करना है, ये सब हमने इन 300 topics में बांट दिया है। मतलब आपको इस बार से जो हम कोर्स चलाएंगे उसमें केवल तीन टॉपिक्स डेली देंगे, ओनली तीन टॉपिक्स, दो जीके जीएस का, एक करंट अफेयर्स का, और चार महीने, इसका मतलब है कि 120 दिन, हर दिन अगर आपको हम तीन टॉपिक्स भी देते हैं तो 360 topics आप कर सकते हैं। चलिए 60 को हमने हटा दिया, 300 topics आपको हम करवाएंगे। लाइक देखिए हिस्ट्री में अगर इंडियन हिस्ट्री की बात करें, 1942 से लेकर 1947 के बीच इन पांच सालों के फेज में एक क्वेश्चन फिक्स है, कैबिनेट मिशन, क्रिप्स मिशन या भारत छोड़ो आंदोलन। और कई बार संविधान सभा को भी मिला लीजिए और आईएनए सरकार, सुभाष चंद्र बोस वाली आईएनए सरकार को भी मिला दीजिए, तो कई बार दो दो क्वेश्चंस बन जाते हैं। लेकिन एक क्वेश्चन रखा हुआ है बयालीस से लेकर सैंतालीस के बीच। तो अगर ऐसे बहुत सारे सेगमेंट्स हैं जिससे क्वेश्चंस आता ही आता है, जैसे गवर्नर जनरल क्वेश्चंस आता ही आता है। इस बार जो लास्ट एग्जामिनेशन हुआ, गवर्नर जनरल से तीन क्वेश्चंस थे, लीटन से, रिपन से, मेयो से, तीनों पर क्वेश्चंस आए। अगर इंडियन इकोनॉमी की बात करें, योजना प्लानिंग पर क्वेश्चन आता ही आता है। मुद्रा स्फीति या बजट पर राजकोषीय घाटा, विकास दर या मौद्रिक नीति आरबीआई की, क्वेश्चन आता ही आता है। अगर इंडियन पॉलिटी की बात करें तो प्रस्तावना से लेकर अनुसूचियां और किस किस देश से संविधान में कौन कौन से तथ्य लिए गए हैं, एक क्वेश्चन आता ही आता है। मूल अधिकार एक क्वेश्चन आता ही आता है। पंचायती राज या स्थानीय प्रशासन क्वेश्चन आता ही आता है। तो ऐसे बहुत सारे सेगमेंट्स हैं जिससे क्वेश्चंस आएगा ही आएगा। लगभग 40 से 45 क्वेश्चंस तो वन लाइनर ऑब्जेक्टिव टाइप के आते हैं, लेकिन लगभग 25 से 30 क्वेश्चंस अब बड़े बड़े आने लगे हैं। एक क्वेश्चन दिया रहेगा और एक दो तीन चार तथ्य दिया रहेगा और तब उसे जांच परख करके आपको एबीसीडी में आंसर करना है। हम आपको कुछ एग्जाम्पल दिखा रहे हैं, लेकिन उससे पहले हम फिर से आपको बता दें कि 25 तारीख से कोर्स होगा, रात में 9 बजे से स्टार्ट होगा, एक होमवर्क सीरीज आएगा, एक प्रैक्टिस सेट आएगा, सजेस्टेड बुक्स जितने भी हैं हम लास्ट में video के डाल देंगे। फिर से इसे ध्यान से सुन लीजिए, जो बुक्स हम चलाएंगे वो video के last में हमने डाल दिया है, उसे आप देख कर करके जो लोग ज्वाइन करना चाहेंगे वो बुक्स लेकर के आप रेडी रहें, क्योंकि अभी हमने घोषणा कर दिया है 25 तारीख को रात 9 बजे स्टार्ट हो जाएगा। देखिए कुछ क्वेश्चन हम आपको दिखा रहे हैं। एक क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन आया इकोनॉमी से, मुद्रास्फीति इन्फ्लेशन पर है। आप देखिए एक दो तीन चार, चार चार तथ्य हैं, इसमें से एक भी अगर आप नहीं जानते हैं तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। मतलब मुद्रास्फीति आप अगर क्राउन से पढ़ेंगे, लूसेंट से पढ़ेंगे तो ये प्रश्न छूट जाएगा। तो हम आपको बताएंगे, गाइड करेंगे कि एक क्राउन या लूसेंट के साथ, एक गाइड बुक के साथ इसका स्पेशलाइज्ड टॉपिक आप कहां से करेंगे। तो तीन ही हम टॉपिक्स आपको देंगे। अब से, अभी तक हमारा कोर्स चल रहा था उसमें हम सात आठ दस टॉपिक्स दे रहे थे, लेकिन अब हमने इसे शॉर्टन किया है और उनके लिए फैसिलिटेट कर दिया है जिनके पास समय का अभाव है, जिनके पास समय कम है, दो तीन घंटे ही है। तो अब ये केवल तीन टॉपिक्स, एक एक घंटा भी आप डेली देंगे तो तीन टॉपिक्स आप 24 घंटे में कंप्लीट कर लेंगे। और अगर एक आध घंटा और आपने निकाल लिया तो शानदार ढंग से आपका सारा टॉपिक्स, सारा कोर्स चलेगा। और चार चार महीने का हमारा कोर्स तीन महीने का चलता है। जब टाइम है तो अभी से, जबकि अभी से पाँच महीना आपको टाइम है, हमने आपको चार चार महीने का कोर्स, पिछला भी चार महीने का कोर्स चल रहा है, ये भी चार महीना, अगले बार से जब कोर्स चलेगा तीन महीने का चलेगा। तो आपके पास टाइम है। बहुत सारे स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं कि अच्छा अभी तो टाइम बहुत है। पिछला कोर्स हमने चलाया था डेढ़ महीने पहले, डेढ़ महीना निकल गया। उस कोर्स के स्टूडेंट्स ने मॉडर्न इंडिया समाप्त कर लिया, इंडियन ज्योग्राफी समाप्त कर लिया, बिहार स्पेशल में मॉडर्न बिहार समाप्त हो चुका है, ऐसा बहुत सारा खंड कंप्लीट भी हो चुका है। अब वो रिवाइज करेंगे या अपने कोर्स को कंप्लीट करने के बाद रिवीजन में आएंगे, काफ़ी समय है, क्योंकि डेढ़ महीना पहले उन्होंने कोर्स में लिया और वो सब अब डेढ़ महीने आगे होंगे। आप अगर अभी भी, अभी भी स्टार्ट लेते हैं, कोर्स में आप ले ना लें, आपकी मर्जी पर है, लेकिन स्टार्ट कीजिए अपनी स्टडीज़ को, पढ़ाई को, क्योंकि ये एग्जामिनेशन इतना आसान अब नहीं रहा। बैठेंगे ढाई से तीन लाख स्टूडेंट्स और सीटें कितनी होगी? 600, 700, अधिकतम 1000। रिजल्ट कितना आएगा? दो से तीन परसेंट, आठ से दस हजार स्टूडेंट्स का। अब सोचिए ढाई से तीन लाख स्टूडेंट्स बैठेंगे। बात को समझिएगा, पढ़ें, ये पढ़ें, कैसे पढ़ें, वो देख लेते हैं, ये देख लेते हैं, ये बुक है, बारह घंटे पढ़ते हैं, चौदह घंटे पढ़ते हैं, फिर भी रिजल्ट नहीं आता है। कारण यही है कि मेहनत नहीं, स्मार्ट स्टडी और एनालाइज्ड स्टडी पढ़िए। किस चैप्टर से, किस टॉपिक से प्रश्न आता ही आता है, तो हम कैसे इसे कवर अप करेंगे और कैसे अगर कोई आपके सरपरस्ती में है, पैट्रनेज दे रहा है, आपको गाइड कर रहा है, एक्सपर्ट है, बीस सालों का अनुभव है bpsc में, तो आपके लिए अगर bpsc की बात करते हैं तो हवा में हम बात नहीं करते, हर दिन बैठते हैं, चौबीस घंटे में कम से कम चार पाँच घंटे बैठते हैं और यही माथापच्ची करते हैं, bpsc, bpsc, bpsc को कैसे निकाला जाए, कौन सी बुक है जिसमें बहुत आसान भाषा में समझाया गया है, एनसीईआरटी कितना अनिवार्य है, करंट अफेयर्स कैसे करेंगे, साइंस का क्या होगा, प्रश्न कठिन आ रहे हैं, नहीं बनने वाले आ रहे हैं, तो वहां पर क्या हम करें, क्या उस बीस बाईस प्रश्न को छोड़ दें तब भी हमारा काम चलेगा? तो यस चलेगा। ध्यान रखिए एक सौ पचास क्वेश्चंस होंगे, आपको हार्डली नब्बे से सौ का स्कोर करना है, क्योंकि अब निगेटिव हो गया है, नाइन्टी टू हंड्रेड हर कैटेगरी में रिजल्ट है। तो समझ कर पढ़िए और ऐसा पढ़िए कि रिजल्ट आए। और रिजल्ट कैसे आता है? कुछ क्वेश्चंस आते ही आते हैं, आते रहते हैं, इस साल नहीं आएगा अगले साल आएगा, अगले साल नहीं आएगा उसके अगले साल आएगा, आता ही रहेगा। फिर से हम आपको कह दे रहे हैं कि उन्नीस सौ चालीस से सैंतालीस के बीच एक से दो क्वेश्चंस, योजना प्लानिंग से एक क्वेश्चन रखा हुआ ऑलमोस्ट आएगा, प्रस्तावना हो गया, अनुसूची हो गया, भाग हो गया, मूल अधिकार हो गया, और किन किन देशों से संविधान के कौन कौन से तथ्य लिए गए हैं, दो क्वेश्चंस तक आ सकते हैं। तो क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, समझ का फर्क है, पढ़ाई का तरीका कैसा होना चाहिए पहले इसे समझिए, तब किताबें लेकर बैठिए, नहीं तो दिन भर पोथी पढ़कर ज्ञान अर्जित करते रहेंगे लेकिन समझ में कुछ नहीं आएगा। और कई बार उस चैप्टर टॉपिक से पढ़ने के बाद भी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आएगा नहीं बनेगा। कई बार पढ़ते तो रहते हैं लेकिन समझ में भी नहीं आता और क्वेश्चंस भी कई बार नहीं आते, तब एग्जामिनेशन में कोलैप्स की स्थिति आ जाती है। बिल्कुल एग्जामिनेशन में गए तो लगा कि कुछ बनेगा ही नहीं, हार्डली चालीस पैंतालीस क्वेश्चंस बनते हैं, कहीं पर भी रिजल्ट में आप नहीं आ पाते या नहीं आ पाती।
तो तैयारी स्टार्ट लीजिए, आपके पास अभी भी बहुत टाइम है, अच्छा टाइम है। साइंटिफिक तैयारी कीजिए, एनालाइज तैयारी कीजिए। ये पता होना चाहिए कि किस किस सब्जेक्ट से, टॉपिक से कितने क्वेश्चंस करने हैं और कितने क्वेश्चंस मिनिमम हम कर लें कि हमारा कट ऑफ पार कर जाए, क्योंकि पीटी में सिर्फ आपको कट ऑफ पार करना है। तो बहुत सारी शुभकामनाएं। फिर से आपको बता दें, जो कॉलिंग नंबर है उस पर कॉल कर सकते हैं। बुक्स का डिटेल्स लास्ट में अब de diya gaya है video के, ये बुक्स चलेगा, इस बुक्स को रखिएगा और जब कोर्स चलेगा तब तो हम आपको बताएंगे ही। आसानी से अच्छी तैयारी कॉन्फिडेंस के साथ करते हुए आगे बढ़ेंगे और फाइनली 30 सितंबर को अपना झंडा गाड़ेंगे। बहुत सारी शुभकामनाएं, best of luck, take care.